Good afternoon friends, welcome you all. काफ़ी लोगों के मेरे पास क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर प्लीज़ वीडियो बनाइए नेचुरल गैस पे, नेचुरल गैस कितना ऊपर जाएगा। तो हाजिर हूँ दोस्तों आपकी डिमांड पर नेचुरल गैस का वीडियो। आज के टॉपिक्स में हम क्या बात करने वाले हैं कि नेचुरल गैस के आज के लेवल्स क्या रहेंगे, क्लोजिंग क्या रहेगी, इंट्राडे के क्या लेवल्स रहेंगे, आने वाले टाइम में शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में क्या रहेंगे, कल के लेवल्स क्या रह सकते हैं, risk analysis, technical chart analysis, price analysis, ठीक है ना, ये सारी डिटेल्स में हम एनालाइज करेंगे दोस्तों। और ब्रेकिंग न्यूज़ है, कुछ एक दो कुछ न्यूज़ है उसके बारे में भी हम एनालिसिस करेंगे दोस्तों। तो ये है मेरा चैनल, मेरे चैनल का नाम है Ajay blog lover channel and this is Ajay. अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, चैनल अच्छा लगता है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल करना ना भूलिए। और दूसरा ये मेरा चैनल है, मोटिवेशनल वीडियोज़ हैं, मोटिवेशनल एक और चैनल है दोस्तों मेरा, ये ये चैनल का नाम है दोस्तों अजय का उल्टा चश्मा। ये आपको मेरे होम सेक्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे अजय का उल्टा चश्मा मोटिवेशनल वीडियोस हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसको भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। इस चैनल पे मैं आपको जो बहुत हिडन ट्रिक्स होती है, किस तरीके से मतलब क्यों लोग पचानवे परसेंट लोग हारते हैं, केवल पाँच परसेंट लोग करोड़पति बन पाते हैं, वो सारी टेक्टिक्स वगैरह मैं इस वीडियो में दूंगा और आपको मोटिवेट करने की कोशिश करूंगा। आपको चैनल अच्छा लगता है तो इसको भी सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, ठीक है ना। सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों ये घंटी दबाना मत भूलिए और क्लिक करना ऑल ना भूलिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको वीडियो के अपडेट्स मिल जाएंगे। तो जल्दी से दोस्तों स्टार्ट करते हैं नेचुरल गैस के क्या लेवल्स रहेंगे। सबसे पहले एक न्यूज़, कोई ऐसा ऐसी कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं है दोस्तों, बट एक न्यूज़ है जो काफ़ी मुझे बेचैन कर रही है जब नेचुरल गैस की बात आती है। तो दोस्तों China is expanding its energy footprints in the Middle East. So guys, when I'm speaking in English, I'll translate in Hindi as well. मैं हिंदी में अनुवाद भी करूंगा उसका। China is expanding its energy footprint in the Middle East. The top of China's agenda in the energy terms remain the Middle East. देखिए क्या हो रहा है ना, आ, अभी जो जियोपॉलिटिक्स है ना दोस्तों, बहुत ज़्यादा चेंज हो रही है। मतलब ये रिवोल्यूशनरी है, क्रांतिकारी चेंजेस हो रहे हैं। You know क्या कर रहा है यूएस और इंडिया, क्या कर रहे हैं कि जो चाइना के जगह है, फॉर एग्जांपल ब्राजील, उसमें अपना इन्फ्लुएंस दे रही है इंडिया, ब्राजील के साथ ऑयल एनर्जी की डील कर रही है, राइट, ठीक है ना। उसी तरीके से काफ़ी सारी, जैसे न्यूजीलैंड है, अभी न्यूजीलैंड से रिसेंट डील की है इंडिया ने, ठीक है ना, जबकि चाइना का न्यूजीलैंड में बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है। तो ऐसी ऐसी जगह जहाँ पे चाइना का बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है, वहाँ पे उसको काटने की कोशिश कर रहे हैं कंपटीशन यूएस और इंडिया मिलके, राइट। तो चाइना भी वही कर रहा है। अब चाइना क्या कर रहा है, सऊदी को अपने कंट्रोल में ले रहा है, यूएई को, तो वहाँ पे मिडिल ईस्ट में जाके वो अपने एनर्जी प्लांट वगैरह लगा रहा है और वो लगा रहा है ताकि मिडिल ईस्ट उनके हाथ में आए। और अभी देखिए मिडिल ईस्ट हाथ में जा भी रहा है चाइना की तरफ, क्योंकि मिडिल ईस्ट ने rush, clear cut you know US ने बोला था कि आप प्रोडक्शन कट नहीं करोगे इन्फ्लेशन और बढ़ जाएगी, लेकिन माना नहीं मिडिल ईस्ट।
उसने किया। तो डेफिनेटली यूएस इस पे कोई एक्शन लेगा। तो बहुत ज़्यादा चेंजेस हो रहे हैं दोस्तों, और मुझे लग रहा है कि जो एनर्जी का सेक्टर है ना, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहने वाला, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहने वाला है। इतना वॉलेटाइल कि वैसे ही वॉलेटिलिटी आप देख ही रहे हैं, ठीक है ना, कितना फ्लक्चुएशन हो रहा है, ऊपर नीचे कितना हो रहा है वो तो आप देख ही रहे हैं, राइट। मुझे आने वाले टाइम में और ज़्यादा रहने वाला दोस्तों, शायद आपको अंदाज़ा भी नहीं रहेगा कि कितना बड़ा फ्लक्चुएशन होगा। लेकिन अगर इसमें आप सही राइट माइंडसेट के साथ, सही एनालिसिस के साथ, सही स्ट्रैटेजी के साथ, सही risk management के साथ, ये सब कंबाइन करना पड़ेगा। वाह, सिर्फ चार्ट वार्ट देख के, हरी नीली पीली धोली लाइन देख के कुछ नहीं होने वाला, समझ रहे हो ना। पूरा कॉम्बिनेशन आपको करना पड़ेगा। जियोपॉलिटिकल न्यूज़ देखनी पड़ेगी, न्यूज़ का सिर्फ देखने की नहीं, उस न्यूज़ का प्रॉपर एनालिसिस कैसे करते हैं, उस न्यूज़ के पीछे हिडन फैक्ट्स क्या है वो आपको डिटेल में जानना पड़ेगा। मैं हूँ, हमेशा वीडियो बनाता रहूँगा आपके लिए, बनाता आया हूँ। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो दोस्तों प्लीज़ मोटिवेट करिए मेरे चैनल को। जब आप लाइक और सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे एक मोटिवेशन मिलता है। इमेजिन कि सामने बेंच में सेमिनार दे रहा हूँ, बेंच पर कोई लोग नहीं है, तो आपको लगता है कि मेरे अंदर से आएगा कुछ कि मैं अच्छी वीडियोस बनाऊँ, लेकिन अगर वही बेंच खचाखच भरी होती है, ताली से गड़गड़ाहट होती है, दोस्तों मुझे मोटिवेशन मिलता है, राइट। तो प्लीज़ थोड़ा मोटिवेशन दीजिए, मैं इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको बनाता रहूँगा। अब आ जाता है natural गैस के लेवल्स पे। तो सबसे पहले इंटरनेशनल मार्केट्स, काफ़ी सारे मेरे जो इंटरनेशनल यूजर्स हैं जो ये लोग वीडियो देख रहे हैं, और जो नए सब्सक्राइबर, नए viewer, existing subscriber, existing viewer अगर वो है तो उनके लिए मैं पहले यहाँ डिटेल में लेवल्स बता देता हूँ। तो जब मैं लेवल्स बताऊंगा दोस्तों, I will speak in English as well, okay, ठीक है ना, तो आपको समझ आ जाएगा कि मैं हिंदी में ही बोलूंगा, इंग्लिश में ही बोलूंगा, राइट। सो अभी है 7.04, right now it's 7.050। सो अभी हम वन डे वन वीक का चार्ट देख लेते हैं। Let's have a one week chart. One week chart is suggesting is a consolidation phase, मतलब अभी आ, अभी यहाँ पे you know consolidate हो रहा है, राइट। वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं कि वन मंथ का चार्ट क्या कह रहा है। Uh, let's see the one month chart. So one month chart is quite uh, you know apprehend. I think uh, what, what I say, you know, very comprehensive, looking very comprehensive, you know. So for uh, if it is going to cross here 7 point C, uh, first I'll give you the short term po- positional uh, you know uh, levels, right? And then I'll go for the swing or intraday trading levels, right? So first I'll go for short term position level. So short term के क्या रहेंगे? If it goes about 7.6, 7.06, right? If it goes above 7.06, okay, and uh, let's see the Fibonacci series. Mm, point one.
देखिए दोस्तों, अगर ये 7.15 के ऊपर जाता है, शॉर्ट टर्म पोजीशन ट्रेड बता रहा हूँ, ठीक है ना, ऑन अ वॉलेटिलिटी को मद्देनजर रखते हैं, अगर 7.2 के ऊपर जाता है तो दोस्तों बहुत बड़ा उछाल आ सकता है। इतना बड़ा उछाल कि मतलब मुझे लग रहा है कि आपको 7.5 के लेवल दिख सकते हैं 7.2 के बाद। तो 7.2 को अगर क्रॉस करता है, शॉर्ट टर्म पोजीशन ट्रेड बता रहा हूँ, 7.2 को क्रॉस करता है, सस्टेन करता है, तो आपको 7.5 से 7.6 के लेवल दिख सकते हैं। बहुत बड़ा उछाल आ सकता है दोस्तों इसमें शॉर्ट टर्म में। नीचे के लेवल्स में बता देता हूँ, देखिए नीचे के लेवल्स के लिए मैं 6 मंथ का भी देख लेता हूँ दोस्तों, ठीक है ना। नीचे के लेवल्स में अगर ये 7 के नीचे जाता है, ठीक है ना, वापस से 7 के नीचे जाता है दोस्तों, सुनिएगा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, 7 के नीचे जाता है तो बड़ा ड्रास्टिक डाउनफॉल हो सकता है, बहुत ही फ्लक्चुएशन है दोस्तों। अगर 7.2 के ऊपर जाता है short term position trade levels में, अगर 7.2 के ऊपर जाके सस्टेन करता है फॉर एटलीस्ट 2 मिनट्स, तो आपको 7.5 टू 7.6 के लेवल दिख सकते हैं। लेकिन अगर ये सेवन, सेवन के नीचे जाता है और सस्टेन करता है एटलीस्ट फॉर 2 मिनट्स, ध्यान से दीजिएगा, एटलीस्ट फॉर 2 मिनट्स 7 के नीचे सस्टेन करता है, then you can again see 6.8 के लेवल्स आपको शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में easily six point, not six point eight, I would say like आपको सिक्स पॉइंट सेवन जीरो से सेवन सिक्स पॉइंट एट जीरो के लेवल्स आपको शॉर्ट टर्म में दिख सकते हैं। Short term can be a 2 days to 1 week और मैक्सिमम 2 वीक्स, राइट, इससे ज़्यादा नहीं। तो आपको शॉर्ट टर्म पोजीशन में मैंने नीचे के लेवल्स बता दिए हैं और ऊपर के लेवल्स भी बता दिए हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं स्विंग लेवल की, जो हमारा स्विंग लेवल है इंट्राडे, उसमें क्या है। तो देखिए 1 वीक का चार्ट बता देता हूँ। एज सच ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है दोस्तों, आपको क्लियर कट बताता हूँ, एज सच ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है जिसके बेसिस पे बहुत ज़्यादा भी फ्लक्चुएशन हो जाए। अभी तक, अभी बज रहे हैं एक बजकर अड़तालीस मिनट, अभी तक इस तरह की कोई भी न्यूज़ नहीं है दोस्तों। तो बात कर लेते हैं कि अब इंट्राडे लेवल्स पे क्या रहने वाला है। तो अभी ट्रेड कर रहा है 7.056 पे है। तो मुझे लग रहा है कि अगर ये हम्म, 1 वीक का चार्ट, 1 डे का चार्ट देख लेते हैं। हम्म, हम्म, तो दोस्तों one week, one month, one month का चार्ट भी देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो मैं नीचे के साइड के लेवल्स बता देता हूँ। अगर ये यहाँ से वापस से 7.02 के नीचे जाता है, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, 7.2 के नीचे जाता है, 7.02 के नीचे जाता है, तो मुझे लग रहा है कि आपको 7 के नीचे के लेवल्स भी आज दिख सकते हैं, काफ़ी चांसेस हैं, you know definitely 7 के नीचे 6.95 के आपको लेवल्स दिख सकते हैं इजी वे में। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं इसमें एक बीरिश पैटर्न ही देख पा रहा हूँ दोस्तों। मैं किसी भी लेवल पे यहाँ पे बाय, किसी भी तरह का बाय नहीं करने वाला हूँ दोस्तों। मैं आपको क्लियर कट बता देता हूँ। हालांकि मैं आपको ऊपर के लेवल्स बताए, मैंने शॉर्ट टर्म में बताए, लेकिन स्विंग ट्रेडिंग में मैं कभी इसको यहाँ बाय करने की कंडीशन में नहीं हूँ दोस्तों। मैं इनफैक्ट यहाँ पे शॉर्ट, शॉर्ट भी तब करूँगा क्योंकि अभी मैं कोई ट्रेड नहीं ले रहा, मेरे जो ट्रेड का शॉर्ट, शॉर्ट वाला ही लूँगा। लेकिन अगर सेवन पॉइंट ये, अगर आप मुझसे स्विंग की बात कर रहे हैं तो मैं स्विंग पॉइंट जीरो फोर नाइन, अगर ये सेवन पॉइंट जीरो थ्री जाता है दोस्तों तो मेरा ट्रिगर हो जाएगा, मैं ले लूँगा और मुझे एक परसेंट के नीचे मेरे लेवल्स रहेंगे। और शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में भी दोस्तों मैं बीरिश ही हूँ, मैं बीरिश ही रहूँगा। इसमें अगर कोई ऊपर के लेवल्स आते हैं और वहाँ पे अगर मेरा जो लेवल है अगर वो हिट होता है, फॉर एग्जांपल लाइक अभी सेवन पॉइंट जीरो जीरो फोर पे, अगर ये सेवन पॉइंट जीरो थ्री पे आता है तो straight away I will short it, right, और मेरे लेवल्स काफ़ी नीचे के रहेंगे। आ, मैं शॉर्ट टर्म में जाऊंगा, अगर मुझे एक एक परसेंट के मिलते रहते हैं तो मैं छोटे छोटे प्रॉफिट बुक करता रहूंगा। लेकिन in short term perspective I am very bearish और मुझे लगता है कि बहुत बड़ा एक डाउनफॉल आ सकता है यहाँ पे अगर आया, क्योंकि मुझे डाउनफॉल ही दिख रहा है दोस्तों। यहाँ पे किसी तरह का कुछ मुझे रिकवरी पॉसिबल नहीं होती। और ये देखो सेवन पॉइंट जीरो थ्री पे आ चुका है दोस्तों, सेवन पॉइंट जीरो थ्री पे आ चुका है, थ्री फोर पे है, सेवन पॉइंट जीरो थ्री एग्जैक्टली पे मेरी शॉर्ट कॉल ट्रिगर हो जाएगी दोस्तों। सेवन पॉइंट जीरो थ्री टू पे, सेवन पॉइंट जीरो थ्री टू पे आ गया दोस्तों, आ, जल्दी से आएगा seven point zero three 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 three. चलो दोस्तों मैंने तो ले लिया सेवन पॉइंट जीरो थ्री थ्री पे, ठीक है ना, थ्री टू का वेट नहीं करा, सेवन पॉइंट जीरो जीरो थ्री पे मैंने शॉर्ट कर डाला है। अब आते हैं हम आ, इंडियन मार्केट में, क्योंकि इंडियन मार्केट हमारा बड़ा बड़ा, बड़ा काफ़ी लोग इंडियन मार्केट में ही ट्रेड करते हैं। अभी चल रहा है फाइव सेवन पॉइंट टू जीरो। काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट है ये मेरे पास, यार सर जी यार बता दीजिए क्या करना है क्या नहीं करना, मैं कुछ समझ नहीं आ रहा, राइट। Five seventy six point six zero पे आ गया। तो आज आपको सारे जो भी आपकी क्यूरियोसिटी है उस सब का निजात मिल जाएगी आपको, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है, अभी आपको शॉर्ट नहीं करना है। मेरे, मेरा अगर एनालिसिस जो चार्ट का एनालिसिस है उसके बेसिस पे मुझे नहीं लग रहा कि अभी आपको शॉर्ट का लेवल बन भी नहीं रहा है और बाइंग का भी मुझे ऐसा ऐसा लग नहीं रहा दोस्तों। बाइंग अगर ये फाइव सेवन फाइव एटी को क्रॉस करता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, मैं वापस से रिपीट नहीं करूंगा, फाइव एटी को क्रॉस करता है, अगर फाइव एटी के लेवल्स को क्रॉस करता है तो मुझे लगता है कि दोस्तों फिर एक बहुत बड़ा उछाल हो सकता है, अच्छा खासा उछाल आ सकता है फाइव एटी के बाद। एक बार मैं यहाँ और कंफर्म कर लेता हूँ, फिबोनाची सीरीज ड्रॉ कर लीजिए दोस्तों, आपकी लाल धोली करी नीली पीली जो भी आप करते हो वो कर लीजिए दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों फाइव एटी के बाद मुझे क्लियर कट दिख रहा है कि पहला टा-, कि पहला टारगेट सीधा फाइव एटी एट का होगा, राइट। और अगर फाइव नाइन्टी को क्रॉस करता है फिर तो दोस्तों जो धमाल होगा इसमें, मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि कितना बड़ा तूफान आएगा फिर ऊपर की साइड में। लेकिन नीचे की साइड में आप देख लेते हैं, ठीक है ना, हमारे नीचे की साइड में शॉर्ट टर्म के भी ट्रेड देखेंगे और हम लॉन्ग टर्म के भी ट्रेड देखेंगे, स्विंग ट्रेडिंग इंट्राडे भी देखेंगे। तो पहले सबसे पहले हम स्विंग ट्रेडिंग की बात कर लेते हैं, इंट्राडे की बात कर लेते हैं। काफ़ी लोग इंट्राडे में करते हैं, तो इंट्राडे के हिसाब से मुझे लग रहा है दोस्तों ये जब तक फाइव सेवेंटी सिक्स पॉइंट जीरो फिबोनाची सीरीज ड्रॉ कर लीजिए दोस्तों, जिसको पता नहीं है I am a fan of Fibonacci series, ठीक है ना। मैथ्स में भी फिबोनाची सीरीज में काफ़ी अच्छा था मैं दोस्तों। <laughs> तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, मुझे नहीं लग रहा है कि किसी भी तरह का, आ, यहाँ पे कोई अभी फ़िलहाल चार्ट बन रहा है, लेकिन अगर ये 572 के नीचे जाता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, 572 के नीचे जाता है तो मुझे लगता है कि वहाँ पे एक शॉर्टिंग का स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक लेवल बन सकता है। इमीडिएटली टारगेट्स आपके 565 के रह सकते हैं, बट 572 के नीचे 2 मिनट सस्टेन करना चाहिए, तब जाके आपको 565 के लेवल्स मिलेंगे, right. In a short term prospective मैं बता देता हूँ, ऊपर के लेवल्स में मैं आपको बता ही चुका हूँ दोस्तों, 580 क्रॉस करेगा उसके बाद एक ट्रेड बनेगा। अब मैं शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में आपको लेवल्स बता देता हूँ। सबसे पहले मैं नीचे के लेवल्स बताऊंगा, क्योंकि शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में जैसा कि मैंने कहा कि मैं बाइंग की पोजीशंस नहीं बनाऊंगा शॉर्ट टर्म पोजीशंस में, rather than I would see wait and watch वाली पॉलिसी अपनाऊंगा। नीचे के लेवल्स में definitely I could have a short down, okay. तो क्या करने वाला हूँ मैं बता देता हूँ आपको। 1 मंथ का चार्ट भी देख लेते हैं हम रोज, ठीक है ना। तो देखो जो शॉर्ट टर्म का है ना, मुझे लग रहा है कि आ, ये अगर 565 के नीचे जाता है, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, अगर 565 के नीचे जाता है तो मुझे लगता है कि आपको फिर वापस से इमीडिएटली वापस से आपको 545 के लेवल्स आपको इमीडिएटली दिख जाएंगे। और शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में मैंने पहले ही बोला है कि मुझे काफ़ी ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि ये 500 के नीचे जाएगा दोस्तों आने वाले टाइम में। आ, वो टाइम कितना होगा कोई भी डिसाइड नहीं कर सकता, but definitely there will not be maximum, it will be a maximum 1 month और 2 months, right, not beyond that. But it should not cross 580 first and it should not cross after 580, it should not cross 590. अगर 590 क्रॉस किया ना दोस्तों तो फिर तो बहुत बवाल होगा, फिर शॉर्ट टर्म क्या, फिर तो आपको 650 के लेवल भी दिखा सकता है, राइट दोस्तों, राइट। तो मैं आपको डेफिनेटली, अ, हर you know रोज तो मैं वीडियो बनाता ही हूँ आपके, जब भी कोई इस तरह की ब्रेकिंग न्यूज़ है, जैसे मैंने क्रूड ऑयल में वीडियो बना दिया था, सिर्फ सब्सक्राइबर के डिमांड्स पे दोस्तों मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है ना। तो वो वीडियो बनाया था मैंने और शायद आपने वो वीडियो देखा होगा, आप वीडियो देख लीजिएगा, वो मैंने कल वीडियो बनाया था। तो अगर ऐसी कोई न्यूज़ आती है दोस्तों तो मैं फटाफट वीडियो बना लूँगा। आपके कमेंट सेक्शन में, मैं कम्युनिटी टैब में, कम्युनिटी पोस्ट में बहुत ज़्यादा पोस्ट करता हूँ, आप वहाँ जाके देख लीजिएगा। अगर कोई भी ब्रेकिंग न्यूज़ आती है तो कभी-कभी मैं वहाँ पे भी फ्लैश दोस्तों कर सकता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों नेचुरल गैस में अगर आप मुझसे पूछे तो अगर अभी हो रहे हैं एक बजकर पचपन मिनट, तो अभी के हिसाब से मैं शो-, इसमें शॉर्ट का ही, आ, ट्रेड बनाऊंगा in short term prospective, but उसके लिए मेरे लेवल्स मैच होने चाहिए दोस्तों। अगर मैच नहीं होते, और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, काफ़ी लोग मुझसे व्हाट्सएप पे पूछते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैंने ट्रेड दिया, ठीक है ना, और मान लो इसके बाद कोई न्यूज़ आ जाती है और इसके जो लेवल्स है बहुत ड्रास्टिकली चेंज हो जाते हैं, फिर मैं बोलता हूँ कि नहीं मैं तो शॉर्ट टर्म में बाइंग ही बोल रहा हूँ। तो फिर मुझसे लोग पूछते हैं कि यार अभी कल तो आपने शॉर्ट टर्म के लिए शॉर्ट वाला बीरिश माहौल बनाया और एक दिन में आप शॉर्ट टर्म में ऊपर वाला माहौल बना रहे हो, आप तो गिरगिट की तरह चेंज हो रहे हो। ऐसा लोग व्हाट्सएप में मैसेज करते हैं, कभी टेलीग्राम पे मैसेज करते हैं, कभी फ़ोन कर लेते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ बताता हूँ आपको, ये नहीं, नहीं मार्केट में कोई ये कोई ये वफादारी का खेल नहीं है मार्केट, राइट? कि मैं वफादारी करूँ, यहाँ पे आप वफादारी करें या आपका कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस होना चाहिए, बट ऐसा नग्न कॉन्फिडेंस का क्या मतलब है, राइट? मार्केट है दोस्तों, हर एक मिनट में चेंज होता है। आप एक दिन की बात छोड़ें, एक मिनट में चेंज होता है। डेफिनेटली अगर चार्ट कुछ अच्छा, अलग लेवल बताएंगे तो फिर मैं शॉर्ट टर्म में बाइंग भी हो सकती है मेरी, शॉर्ट टर्म में बुलिश भी हो सकता हूँ। अभी तो मैं बीरिश हूँ, राइट? तो ये तो मार्केट है दोस्तों, मार्केट का रूल है, डायनामिक होता है, मार्केट चेंज करता है। इसमें कुछ लोग, मुझे बड़ी हंसी आती है उन पे कि एक एक दिन के एक एक दिन में बोलते सर आपने पहले ये बोला था, अब ये बोला। अरे भाई मार्केट होता ही ऐसा है, मार्केट की प्राइस में भी तो फ्लक्चुएशन होता है। कल को आप ये भी बोल सकते हैं कि सर कल तो मार्केट 576 था, आज 520 है, ये तो मार्केट ने मेरे साथ चीटिंग कर डाली। बच्चों जैसे <laughs> मैसेज आते हैं, बच्चों जैसे कॉल आते हैं। दोस्तों प्लीज़ अपने माइंडसेट को चेंज करिए दोस्तों। इस तरह के अगर थॉट्स आपके दिमाग में आते हैं, इट, इट्स, इसका मतलब ये है कि आप परिपक्व नहीं हुए हैं अभी और आपको ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए। आपको ट्रेडिंग करने के लिए प्रॉपर माइंडसेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे नहीं लगता कि कोई भी यूट्यूब चैनल इन चीज़ों के बारे में बताएगा आपको, क्योंकि कोई नहीं चाहता ना, जब भी कोई माइंडसेट और इस तरह की स्ट्रैटेजी और risk management इनकी बातें करते हैं ना, लोग उनका वीडियो स्किप कर देते हैं, उनको व्यूज़ नहीं मिलते, उनको सब्सक्राइबर्स नहीं मिलते, इसीलिए वो लोग वीडियो बनाते नहीं है। मैं उनके ऊपर ब्लेम नहीं करूंगा, राइट? बट मेरा मोटिव ये नहीं है दोस्तों। सबसे पहला मेरा मोटिव है कि जो ये वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी इंडियन पब्लिक पैसा हारती है कमोडिटी मार्केट में। I would say कि 97% लोग पैसा हारते हैं, सिर्फ 3% लोग कमाते हैं। तो अगर वो 97% जो हारते हैं उसमें से अगर मैं 4 या 5% भी कन्वर्ट कर सकूँ प्रॉफिट में, तो मुझे लगता है कि आ, और वो अपने पाँव पे खड़े हो जाए तो वो सबसे बड़ी उपलब्धि होगी, you know, ठीक है ना। तो दोस्तों मैं अपना बेस्ट एनालिसिस देने की कोशिश करता हूँ, डिस्क्लेमर दे देता हूँ दोस्तों आपको, मैंने लेवल्स तो आपको बता ही दिए हैं, राइट, ठीक है ना। मैं वापस से समराइज कर देता हूँ। 572 के नीचे जाता है तो आपको स्विंग ट्रेडिंग में स्विंग ट्रेडिंग लेवल दिखाएगा 565 के, और शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में अगर 565 के नीचे जाता है और सस्टेन करता है फॉर एटलीस्ट 2 मिनट्स तो आपको इमीडिएटली 545 के लेवल, और 540 को ब्रीच करता है तो आपको इमीडिएटली 500 के लेवल्स भी दिखा सकता है। लेकिन हमको हर दिन न्यूज़ का एनालिसिस करना है, हर दिन risk management अप्लाई करनी है, बहुत कुछ चीज़ें करनी है। देखो मेहनत का काम है दोस्तों, बिना मेहनत के कुछ नहीं होता, यहाँ कोई शॉर्टकट नहीं है। यार सब लोग आ जाते हैं क्रूड ऑयल में कमाने, नेचुरल गैस में कमाने, कमोडिटी में सोचते हैं शॉर्टकट है, कम पैसे मतलब बहुत मुनाफा होगा, ये होगा वो होगा। गाइस एम्बिशन रखना अच्छी बात है, लेकिन please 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 proper mindset रखिए। डिस्क्लेमर दे देता हूँ, जो भी मैं ओपिनियन देता हूँ, जो भी मैं आपको अगर कहीं बाय सेल का अगर मेरे मुंह से निकला है तो दोस्तों मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, मैं किसी तरह की बाय सेल आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ। I am not a certified financial adviser, I am not certified SEBI advisers. अगर आपको कोई ट्रेड करना है या तो आप खुद अपनी रिसर्च करिए, आप मेरे ओपिनियन ले सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप ओपिनियन लेके और अपने कुछ ओपिनियन मिक्स करके आप जो भी ट्रेड करना चाहते हैं कर सकते हैं, या फिर आप सर्टिफाइड फाइनेंशियल एडवाइजर से भी मदद ले सकते हैं, क्योंकि आपके प्रॉफिट के लॉस के लिए और कोई जिम्मेदार नहीं, सिर्फ मैं, आप ही जिम्मेदार हैं, मैं तो बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं हूँ। इसीलिए हमेशा अपने पाँव पे खड़ा होना सीखिए, प्रॉपर एनालिसिस करिए, अच्छी मेहनत करिए, स्मार्ट वर्क करिए, न्यूज़ को एनालिसिस करना सीखिए, माइंड को यूज़ करना सीखें ढंग से, माइंड सेट अच्छा बनाएँ, ठीक है ना। और risk management में हमेशा काम करें, क्योंकि ये आपका हार्ड अर्न मनी है। अगर आप risk management में काम करेंगे तो आपको डेफिनेटली लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव में आपको प्रॉफिट होगा guys. So with this quote, this is Ajay.